Hello everyone, welcome back to the channel. My name is Gagan and you are instructor for this whole course. So last video तक हम JavaScript में प्रोमिसेस के बारे में देख चुके हैं। ओके, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं JavaScript में एसिंक्रोनस एंड Await के बारे में। तो बिना देर किए करते हैं आज के वीडियो को स्टार्ट। लेकिन हाँ, उससे पहले हम Newton school के बारे में देख लेते हैं कि Newton school क्या है।
तो Newton school एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से आप टेक इंडस्ट्री में करियर बनाने के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। तो बेसिकली Newton school एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है जहां पे डिफरेंट कोर्सेज अवेलेबल हैं और ये कोर्सेज स्पेशली डिजाइन किए गए हैं फ्रेशर्स के लिए and also for working professional and also for women with non tech background. तो Newton school पहले आपको छह महीने के लिए ट्रेन करेगा और आपको एक अमेजिंग full stack developer बनने में भी हेल्प करेगा। और Newton school का तीन सौ से ज्यादा टेक कंपनी के साथ नेटवर्क है, जिसमें से रैपिडो है, ड्रीम इलेवन है and different tech company which are obviously good. तो Newton school में जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो Newton school आपको इंश्योर करवाता है कि इन टेक कंपनी में आपको मिनिमम फाइव लाख सी टी सी के साथ प्लेस करवाया जाए। और Newton school का बेस्ट पार्ट यह है कि जब तक आपकी टेक इंडस्ट्री में मिनिमम फाइव लाख सी टी सी के साथ कोई जॉब नहीं लग जाती तब तक आपको Newton school को कुछ पे करना नहीं पड़ेगा। तो मतलब पहले टेक इंडस्ट्री में प्लेसमेंट, उसके बाद Newton school में पेमेंट। और Newton school में लर्निंग पर्पस के लिए एक लॉन्च पैड नेम करके एक प्रोग्राम है जिसमें आपको सिंपल साइन अप करना है और जैसे ही आप साइन अप कर लेते हैं तो बहुत से डिफरेंट कोर्सेज अवेलेबल है, यहाँ पे आप देख भी सकते हो। एंड वन मोर थिंग, ये सभी कोर्सेज एब्सोल्युटली फ्री है for beginners and working professional. तो ये था छोटा सा introduction Newton school and launch pad के बारे में। और अब हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना JavaScript.
तो अब स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो, जिसमें हम देखने वाले हैं JavaScript में एसिंक्रोनस एंड Await के बारे में। ओके, तो बिना देर किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। लेकिन हाँ, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जो हम अपना JavaScript का कोड है वो एग्जीक्यूट करने वाले हैं Newton school की ऑनलाइन आईडी पे, ठीक है। उसको एक्सेस करने के लिए आप सिंपल पहले Newton school की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आना है, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर आपको सिंपल लॉन्च पैड पे क्लिक करना है। ओके, फिर आपको स्टार्ट now for free पे। ओके, तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मैंने यहाँ पे अपना पहले से अकाउंट बना रखा है तो मेरे को इसलिए ये डैशबोर्ड शो कर रहा है, ठीक है। अगर आपने अपना अकाउंट नहीं बनाया है यहाँ पे तो आप अपना अकाउंट बना लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो दो तीन सेक्शन बने हुए हैं, first track, playground and contest. आपको सिंपल प्लेग्राउंड वाले पे आना है, ठीक है। और मैंने यहाँ पे एल्गोरिथम का जो प्लेग्राउंड है इस पर मैंने अपना JavaScript का एक एडिटर बना रखा है, ठीक है, ओपन एडिटर। ओके, तो इसमें क्या है कि JavaScript का जो कोड हम एग्जीक्यूट करने वाले हैं नो नोड जेएस के थ्रू करने वाले हैं, ठीक है। हम सिंपल यहाँ पे ब्राउजर यूज नहीं करने वाले हैं, नोड जेएस जो उसकी Newton school की ऑनलाइन आईडी है यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो अब चलते हैं हमारे आज के टॉपिक जिसमें हम देखने वाले Async एंड Await के बारे में। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं अपन Async एंड Await होता क्या है, ठीक है। तो ये एक टाइप का स्पेशल ऑफ सिंटैक्स है, मतलब एक टाइप का सिंटैक्स है, एक स्पेशल सिंटैक्स है जिसकी हेल्प से जो हमारे JavaScript की प्रोमिसेस होती हैं उनको हम इजी तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। मतलब इजी तरीके से हम उनको उनके साथ काम कर सकते हैं प्रोमिसेस के साथ, ठीक है। तो अगर आपको प्रोमिसेस के बारे में नहीं पता JavaScript में प्रोमिसेस क्या होती है तो आपको मेरा लास्ट वाला वीडियो चेकआउट करना चाहिए जिसमें मैंने अच्छे से डिस्कस किया है प्रोमिसेस के बारे में, ठीक है। वैसे मैं आपको एक क्विक आइडिया दे ही देता हूँ प्रोमिसेस के बारे में, ठीक है। तो जो JavaScript में प्रोमिस होते हैं वो किस तरीके से वर्क करते हैं, ठीक है। तो प्रोमिसेस में आपको वो मैंने आपको एग्जांपल से बताया था वहाँ पे एक मतलब प्रोमिसेस में क्या चीज़ होता है, मान लीजिए हम कोई डेली लाइफ में किसी चीज़ प्रॉमिस करते हैं उसी की टाइप होता है, मतलब क्या तो हम उस प्रॉमिस को पूरा करेंगे या नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसमें भी यही है। तो एक पेंडिंग, इसमें एक तीन स्टेट होती है। फर्स्ट हमारी पेंडिंग, मतलब हमने कोई सी प्रॉमिस कर दी लेकिन अभी उसे अभी ना तो वो कंप्लीट हुई है ना अभी ख़त्म हुई है, ठीक है। मतलब अभी तो ना तो रिजोल्व हुई है ना ही अभी रिजेक्ट हुई है, ठीक है। तो उसके जो पहले का वो है उसको हम बोलेंगे पेंडिंग, ठीक है। और उसके बाद हमारा फुलफिल, इसका मतलब है जो हमारा प्रॉमिस है वो सक्सेसफुल हो गई है, ठीक है। और लास्ट में होता है हमारा रिजेक्ट, ओके, मतलब जो हमारी प्रोमिसेस थी वो रिजेक्ट हो गई है, वो कंप्लीट नहीं कर पाए हम, ठीक है। तो ये चीज़ हमारा सिंपल JavaScript में प्रोमिसेस के बारे में है, ओके। और आपको यहाँ पर एक एग्जांपल भी बता देता हूँ प्रोमिसेस के बारे में, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक, एक सिंपल प्रोमिसेस का एक एग्जांपल बताया, ठीक है। तो प्रोमिसेस कैसे क्रिएट करेंगे, प्रोमिसेस जो कंस्ट्रक्टर होता है उसकी हेल्प से, ठीक है। इसमें दो चीज़ें होंगी, पहला हमारा फंक्शन, और फंक्शन के अंदर हमारी दो चीज़ें और होंगी, पहला होगा हमारा रिजोल्व एंड सेकंड होगा इसमें रिजेक्ट, ओके। और वहाँ पे मैंने then और कैच के बारे में डिस्कस किया है, ठीक है। तो ये था हमारा सिंपल सा प्रोमिसेस के बारे में इंट्रोडक्शन। तो अब हम अपना आते हैं वापस से टॉपिक जिसमें हम देखने वाले इनसिंक्रोनस के बारे में, ठीक है, ओके। तो जो हमारा इनसिंक कीवर्ड होता है इसको समझने से पहले मैं आपको अपने Newton school की आईडी पे ले चलता हूँ वापस से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ, ठीक है, फंक्शन टेस्ट नेम से, ठीक है। इसके अंदर हम सिंपल रिटर्न करवाते हैं, रिटर्न gagan, ओके, ठीक है। कुछ ज़्यादा कुछ अभी मैंने यहाँ पे रॉकेट साइंस नहीं बताया, अब सिंपल चीज़ें हैं। तो इसके बाद अपन आते हैं अपनी एसिंक्रोनस वाली चीज़ पे, ओके। और यहाँ पे मैं एक अलग वेरिएबल बनाता हूँ ए, और इसमें मैं इसको स्टोर करता हूँ टेस्ट को, ओके। और यहाँ पे मैं अपने कंसोल डॉट लॉग कर लेता हूँ, console dot log console dot log और ए, ओके। तो आप मुझे बताइए मैं इसको रन करूँगा तो मुझे आउटपुट क्या मिलेगा। सिंपल हमारा एक फंक्शन है, उसको एक वेरिएबल में स्टोर किया तो मुझे क्या मिल जाएगा, जो रिटर्न कर रहा है फंक्शन टेस्ट, ओके। तो मैं यहाँ पे रन करूँगा तो मुझे सिंपल gagan मिल जाएगा, ठीक है, ओके। तो इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। ये हमारी एक स्ट्रिंग जो हमने ली थी वही रिटर्न कर रहा है, ठीक है। लेकिन जब मैं इस फंक्शन के आगे अगर इन सिंक्रोनस यहाँ पे ऐड कर देता हूँ तो मुझे क्या रिटर्न करेगा, सॉरी ये वाला कीवर्ड, ओके। तो मुझे क्या रिटर्न करेगा, अब मैं इसको रन करता हूँ तो ये मुझे एक प्रोमिसेस रिटर्न करेगा, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये मुझे प्रोमिसेस रिटर्न कर रहा है, ठीक है ना, ओके। तो जो हमारा इनसिंक्रोनस कीवर्ड होता है वो हमेशा क्या रिटर्न करेगा, एक प्रोमिस रिटर्न करेगा, ओके ओके। तो ये यहाँ पे मैंने उसका एक एग्जाम्पल बताया, ठीक है। इसे एक एग्जाम्पल से और समझते हैं, ठीक है, हम ये इनसिंक्रोनस कीवर्ड के बारे में, ओके। तो यहाँ पे देखो मैंने एक एग्जाम्पल बना रखा है। सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पे गेट डेटा, ठीक है, इसको यहाँ पे इनसिंक्रोनस और यहाँ पे एरो फंक्शन, ओके, और वेर डाटा हेलो वर्ल्ड। यहाँ पे यहाँ पे हम सिंपल करते हैं इसको Newton school, ओके।
Newton school. Okay, यहाँ पे रिटर्न डाटा, ठीक है, जो मैं ये चीज़ कर रहा हूँ ये मेरे को रिटर्न कर देगा Newton school. ओके, और उसके बाद जो हम यहाँ पे जो यूज कर रहे थे प्रोमिसेस में then और कैच वाली चीज़ें, वो हम यहाँ पर भी कर सकते हैं, ठीक है, सिंपल। ठीक है, अब मैं इसको रन करके देखता हूँ। ओके, तो ये मुझे सिंपल Newton school रिटर्न कर रहा है, ठीक है। तो ये था हमारा सिंपल इंसिंक्रोनस कीवर्ड के बारे में, इंसिंक्रोनस कीवर्ड के बारे में, ठीक है। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं हमारे ए वेट पर, ठीक है। ओके, तो मैं ये आज कहूँ ए वेट पे, ठीक है। इसको भी समझने से पहले आपको मैं एक एग्जांपल बताता हूँ। इन सब चीज़ों को हम करते हैं रिमूव यहाँ से, ठीक है। एक फंक्शन क्रिएट करते हैं वापस से प्रिंट नेम से, ठीक है, प्रिंट नेम से। और इसमें मैं क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले मैं कंसोल डॉट लॉग यहाँ पे वन करते हैं। ओके, एक मिनट को, इसको इस कोड को हम करने वाले हैं रिप्लिकेट, सॉरी। ओके, यहाँ पे हम करेंगे टू और यहाँ पे हम करने वाले हैं थ्री, ठीक है। फिर मैं आपको बताता हूँ ए वेट का हम क्यों यूज करते हैं, कैसे यूज करते हैं और क्यों यूज करते हैं। ओके, ठीक है। और यहाँ पे हम रिटर्न कर लेते हैं कुछ भी, जैसे रिटर्न कुछ नहीं रखते, रिटर्न, चलो रिटर्न gagan. ओके, ये मेरा एक फंक्शन हो गया। इस फंक्शन को मैं यहाँ पे सबसे पहले let a is equals to print, यहाँ पे इसको कॉल कर लिया हूँ और उसके बाद console dot log console dot log a. Okay, ठीक है। तो अब मैं इसको रन करता हूँ सबसे पहले, ठीक है। तो मेरा कैसे एक इसका एग्जीक्यूशन कैसे होगा, सबसे पहले मेरे यहाँ पे इस फंक्शन पे आएगा, ठीक है। ओके, लेकिन ये इसके बाद ये फंक्शन मेरा यहाँ पे कॉल हो जाएगा, ठीक है। तो वन टू थ्री और लास्ट में यहाँ पे gagan है, ये मेरा शो कर रहा है, ठीक है। इसमें अभी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ पे इसको बनाता हूँ प्रोमिसेस, ठीक है। यहाँ पे यूज करता हूँ इंसिंक्रोनस, ओके, और यहाँ पे मैं यूज करने वाला हूँ ए वेट, ए वेट। ओके, तो इससे होगा क्या कि जो भी मेरा कोड है यहाँ पे सबसे पहले मेरे ये यहाँ पे एक आ जाएगा, ठीक है। लेकिन उसके बाद यहाँ पे ये ए वेट का मतलब है कि अभी यहाँ पे आप वेट करो, उसके बाद ये अभी वेट करेगा ये वाला चीज़ें, और उसके बाद की जो चीज़ें हैं वो आप एग्जीक्यूट कर लो, और उसके बाद जो भी चीज़ यहाँ पे एक चीज़ और करते हैं, यहाँ पे करते हैं अभी इसको फोर। ओके, ठीक है। अब मैं आपको वापस से शुरू से बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक इंसिंक्रोनस यहाँ पे कीवर्ड किया, तो ये हमारी रिटर्न करेगा प्रोमिस। ओके, और इसके अंदर मैंने यहाँ पे यूज किया ए वेट, ठीक है। तो जैसे ही मेरा code block of code execute होगा तो यहाँ पे सबसे पहले मेरे ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। ओके, इसके बाद यहाँ पर आएगा, तो इसका मतलब ये इसको बोलेगा कि नहीं भाई अभी आप वेट कर लो, इसके बाद मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा, इससे पहले आप बाकी की चीज़ें कंप्लीट कर लो, ठीक है। तो ये चीज़ें कंप्लीट होंगी तो वापस से यहाँ पर वापस यहाँ पे आएगा, देखेगा ये चीज़ कंप्लीट हुई है या नहीं हुई है, नहीं हुई तो इसको एग्जीक्यूट कर देगा, ठीक है। अब इसको रन करवाता हूँ।
ओके, अब यहाँ आप देख सकते हो, ठीक है। सबसे पहले मेरा वन एंड टू, इसके बाद यहाँ पे मेरी पेंडिंग, ठीक है, प्रॉमिस थी वो पेंडिंग हो जाएगी, उसके बाद थ्री प्रिंट हो जाएगा एंड इसको यहाँ से ओके, तो उसके बाद वन टू और उसके बाद ये मेरी चीज़ें पेंडिंग स्टेट में चली जाएंगी, ठीक है। और उसके बाद ये मेरी चीज़ें वापस से आएंगी, ठीक है ना। यहाँ पे फोर प्रिंट कर देगा और जैसे ही मेरा पूरा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ये मेरा यहाँ पे ए वेट पे आएगा और ये चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो ये था हमारी नॉर्मल चीज़ें हम समझे हैं, ठीक है। तो ए वेट को हम यूज क्यों करते हैं, इसलिए ये ए वेट का यूज हम इसलिए करते हैं जब मान लीजिए हम कोई भी सर्वर से अपना डाटा फेच कर रहे हैं, ठीक है। हम इस fetch method fetch A P I के बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, तब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, लेकिन आपको मैं एक आइडिया दे रहा हूँ, ठीक है। मान लीजिए आप कोई सर्वर से कोई data JSON as a JSON format या किसी फॉर्मेट में आप ले रहे हो, तो उसके लिए आपको उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है ना, तो आप क्या करोगे, इस ब्लॉक उसमें यहाँ पे यहाँ पे ए वेट यूज कर लोगे और फेच मेथड से, और मतलब कि जब तक कि हमारा कोड क्या हो यहाँ पे वेट कर ले और उससे बाद की चीज़ें यहाँ पे एग्जीक्यूट होते रहे और वो सारी चीज़ें एग्जीक्यूट हो जाए, उसके बाद ये हमारा ये चीज़ें हों, ठीक है। तो इसे आप मैं आपको फेच मेथड से बताता हूँ ये चीज़ें, ठीक है। वैसे हमने फेच मेथड के बारे में अभी नहीं पढ़े हैं, नेक्स्ट वीडियो में उसको देखेंगे, लेकिन आपको मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, ओके। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले एक फेच मेथड करूँगा, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ से रिमूव करता हूँ ए वेट को, ठीक है। यहाँ पे मैं सबसे पहले एक अलग चीज़ बनाऊंगा, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले कॉन्स्ट ओके रेस्पॉन्स, ठीक है, रेस्पॉन्स, और यहाँ पे सबसे पहले await okay fetch, okay, और इसके अंदर होंगे हमारे यू आर एल, ठीक है। यू आर एल मान लीजिए हम कोई जो गिटहब का यूज़र है, गिटहब की ए पी आई उसको यूज़ करने वाले हैं, ठीक है, ये ए पी आई यूज़र, ठीक है, ओके। तो ये सभी इसकी ए पी आई है, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे इसको करते हैं पेस्ट, ओके। तो यहाँ पे चीज़ है, ठीक है। अब जो भी मेरा रेस्पॉन्स आएगा उसको मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले एक अलग वेरिएबल में स्टोर करा लूँगा। तो कॉन्स्ट, ठीक है, एक यहाँ पे कुछ भी रेस्पॉन्स है तो हम उसको मान लीजिए स्टूडेंट का रेस्पॉन्स है तो उसको स्टूडेंट मान लेते हैं ना, यूज़र मान लेते हैं, चलो सॉरी यूज़र, ओके। और इसको हम क्या करने वाले हैं हमारे यहाँ पे जेसन, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा कॉन्स्ट यूज़र और await response dot JSON, okay. और यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे इसको कंसोल डॉट इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ, ओके, और मैं रिटर्न कर लेता हूँ रिटर्न यूज़र, ओके, और इसको मैं यहाँ पे इसको थ्री कर देता हूँ, ओके, ठीक है। तो अब इस वाले पूरे कोड को मैं यहाँ से कॉपी करूँगा। यहाँ पे हम जो हमारे लोकल सर्वर पे एक नॉर्मल कोड एडिटर होता है उस पर जाऊँगा और उस वहाँ पे इसको पेस्ट करके अपने लोकल ब्राउजर में इसको ओपन करूँगा, ठीक है, कंसोल पे यहाँ पे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अभी चीज़ें जो मेरा क्या क्या प्रिंट करेगा, फर्स्ट है यहाँ पे Newton school पे आता है, ठीक है। फर्स्ट मैंने ये था कंसोल डॉट लॉग, तो यहाँ पे हमारा आ चुका है, ठीक है। इसको एक ऐसे खोल ओपन कर लेते हैं, आपको कंप्लीट आइडिया लग जाए इसमें। ओके, तो सबसे पहले मेरा वन, उसके बाद टू, और उसके बाद यहाँ पे मेरा ये चीज़ आया, तो यहाँ पे अभी वेट, यहाँ पे मैंने ए वेट यहाँ पे यूज़ किया है ना, तो ये अभी वेट करेगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे वेट करेंगी। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्या यूज़ किया, ए पी आई जो गिटहब की यूजर ए पी आई होती है उसको मैंने यूज़ किया, वहाँ से मैं इसको डेटा फेच करने वाला हूँ, ठीक है। वैसे टेंशन मत लीजिए, आप इसको फेच को ही ध्यान रखिए, इसकी हेल्प से हम अपने डेटा फेच करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके फेच ए पी आई के बारे में अच्छे से पढ़ने वाले हैं, ठीक है, ठीक है। और तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैं इसको करूँगा प्रोमिसेस, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा इसका प्रोटोटाइप प्रोमिस और प्रॉमिस स्टेट फुलफिल एंड जो इसका प्रॉमिस रिजल्ट है वो एरे थर्टीन, ठीक है। तो ये इतना डेटा यहाँ से मेरा सर्वर से फेच होकर यहाँ पे आ गया है, ठीक है। तो ये सिंपल था हमारा कि ए वेट को हम क्यों यूज़ करते हैं और इसके क्या क्या यूज़ है, मतलब, और इसे हम सर्वर से डेटा फेच करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो बस गाइस यही था आज के वीडियो में asynchronous and keyword and promises के बारे, इसमें ए वेट के बारे में, ठीक है। ओके, और यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल और बता रखा है इसका, वो अभी हम इसको डिस्कस कर ही चुके हैं, ठीक है। तो ये था await and async keyword के बारे में। ओके ओके तो सबसे पहले हमने क्या देखा है, सबसे पहले Async/Await के कीवर्ड के बारे में देखा है। इसकी हेल्प से हमारे जो JavaScript के प्रोमिसेस होती है उनको हम इजी वे में हैंडल कर सकते हैं। ओके, और यहाँ पे मैंने प्रोमिसेस के बारे में लास्ट वीडियो में बात की थी, उसके बारे में भी हम यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल के साथ यहाँ पे उसको बताया, ठीक है। और उसके बाद में ये Async कीवर्ड एंड यहाँ पे अवेट, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ें कवर हो गई होंगी, ठीक है, क्योंकि यार बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हम फेच ए पी आई के बारे में देखने ही वाले हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये सभी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ओके, और हाँ, वीडियो के लास्ट पॉइंट पे बात करते हैं Newton school के लॉन्च पैड प्रोग्राम के बारे में।
तो Newton school का लॉन्च पैड प्रोग्राम एक लर्निंग पर्पज के लिए प्लेटफॉर्म बना गया है। उसको एक्सेस करने के लिए आपको सिंपल Newton school पे आना है पहले तो, उसके बाद आपको सिंपल लॉन्च पैड पे क्लिक करना है। ओके, तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर आपको स्टार्ट now for free पे क्लिक करना है। ओके, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना। मैंने पहले से अकाउंट क्रिएट कर रखा है तो इसलिए मेरे को ये डैशबोर्ड शो कर रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो तीन सेक्शन बने हुए हैं। फर्स्ट है ट्रैक, जिसमें हमारे बहुत से कोर्सेज अवेलेबल होंगे। Okay, for example full stack web development July two twenty one. Okay, और इसके बाद यहाँ पे हमारे और इंट्रोडक्शन टू वेब डेवलपमेंट से हो गए, beginner guide, data structure algorithm in Java, okay Hindi में है यहाँ पे, और complete Python course for beginner. Okay, तो इस तरीके से बहुत सारे कोर्स अवेलेबल है, आप इनको चेकआउट कर सकते हो। तो सेकंड सेक्शन है प्लेग्राउंड। तो इसमें क्या है कि आप ऑनलाइन कोड रन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप कोई भी programming लैंग्वेज सीख रहे हो उसको आपको सेटअप करना जरूरत नहीं है, आप सिंपल इस लॉन्च पैड पे आइए और प्लेग्राउंड में आने के बाद अपना कोड रन कर सकते हैं। ओके, आगे हम JavaScript के कोड को रन करवाने के लिए हम इसी का यूज करने वाले हैं, लेकिन अभी हम दो तीन वीडियो वी एस कोड में देखने वाले हैं, उसके बाद हम भी यहाँ पे शिफ्ट हो जाएंगे। ओके, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने दो तीन
प्लेग्राउंड बना रखे हैं। ओके, और जो इसका लास्ट है वो है कॉन्टेस्ट सेक्शन। तो इसमें क्या होता है, बहुत सारे कॉन्टेस्ट जो अभी Newton school करवा रहा है या पास्ट में हो चुके हैं या फ्यूचर में होने वाले हैं, वो सभी यहाँ पे अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हो पास्ट कॉन्टेस्ट की एक लिस्ट बनी हुई है यहाँ पे। ओके, अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो आप यहाँ पे आके सिंपल पार्टिसिपेट कर सकते हो। ओके, और जो अभी चल रहे हैं उनमें से है Newton coding challenge June twenty twenty one. Okay, और जो इसका जो सेकंड है वो है न्यूटन ग्रांड कॉन्टेस्ट। ओके, तो अभी तक आपने पार्टिसिपेट नहीं किया इसमें तो आप इसमें पहले रजिस्टर कीजिए, उसके बाद इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट। और हाँ गाइस, वीडियो के लास्ट में एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि आज के वीडियो में हमने क्या देखा Async एंड Await के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखने वाले हैं फेच ए पी आई के बारे में, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो को मिस मत कीजिएगा क्योंकि वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो बस गाइस आज के वीडियो के लिए इतना ही था। और हाँ, एक चीज़ और कीजिएगा, आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे आप आने वाले वीडियो को मिस ना कर पाएँ, ठीक है। और नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा, ठीक है, तो जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। ओके, और साथ में एक काम और कीजिएगा, जो मेरी ये JavaScript की प्लेलिस्ट है ना, इसको अपने ब्राउजर पे बुक मार्क कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे हमारी कंप्लीट JavaScript होने ही वाली है, ठीक है। I think complete हो ही जाएगी थोड़े दिन में, चार पाँच दिन में कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो बस गाइज आज के वीडियो के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।